अब दुख दूर भगेगा, होगी खुशियों की छाया। ना बचेगा संकट बाकी, होगी खुशहाल ये काया। कोई कष्ट नहीं अब बाकी होगा, मेरा जीवन अब संवरेगा। दिन मेरे भी सुधरेंगे जब गुरुजी का आशीर्वाद मिलेगा। पूज्य गुरुजी एक ही आशा, करना बेड़ा पार हमारा, हम पर भी कृपा करना, खुश हो संसार हमारा। जय गुरुदेव।
भाग्य दर्पण, उम्मीद की एक।
जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and Vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं अपना बेहद खास कार्यक्रम भाग्य दर्पण। बात करेंगे वृषभ राशि में सूर्य का गोचर, जो कि 14 मई 2021 को सुबह ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर होगा और 15 जून 2021 पांच बज के उनचास मिनट तक सूर्य इसी राशि में रहेंगे। उसके बाद सूर्य मिथुन राशि में गोचर कर जाएंगे। हर राशि में लगभग एक महीने तक रहते हैं सूर्य, और कुंडली में सूर्य पिता, अधिकार, शक्ति, स्वास्थ्य का प्रतिनिधित्व करते हैं। सूर्य प्रसिद्धि, सम्मान, सरकारी क्षेत्र में सफलता, आशीर्वाद देते हैं। और वृषभ राशि में स्वामी जो हैं उनके वो शुक्र हैं, जो सूर्य के शत्रु हैं। चाहे वो इस दौरान, इस गोचर के दौरान आप मजबूत, प्रेरक और प्रभावशाली धारा प्रवाह तो बन सकते हैं, लेकिन अलग-अलग राशि के हिसाब से हम बात करेंगे कैसा रहने वाला है, किस राशि के लिए गोचर, क्या कहते हैं आपके सितारे इस गोचर के दौरान, यानी 14 मई से लेकर के 15 जून, इस एक महीने आपकी राशि में क्या प्रभाव पड़ने वाला है, कैसा रहेगा आपका भविष्य। बात होगी मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक, यानी सभी 12 राशियों की। शुरुआत करते हैं राशि चक्र की पहली राशि यानी मेष राशि की। मेष राशि के लोगों के लिए सूर्य पांचवें घर के स्वामी हैं और संचार, धन और परिवार के दूसरे भाव में इनका गोचर हो रहा है। और ये गोचर कुछ वित्तीय लाभ यानी फाइनेंशियल लाभ, प्रॉफिट्स, और मेष मूल निवास राशि के जातकों के लिए धन के प्रवाह में यानी धन के आगमन में वृद्धि कर सकता है। हालांकि आपको पारिवारिक जीवन में चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा, बोलने से पहले सोच लें, बेटर होगा। कहते हैं कि कमान से निकला हुआ तीर और जुबान से निकली हुई बात वापस नहीं आती। शादी करने के लिए इस समय अच्छे योग हैं। विद्यार्थियों के लिए भी अवधि बहुत अनुकूल रहेगी, गोचर अच्छा रहने वाला है। स्वास्थ्य के लिहाज से छोटी मोटी स्वास्थ्य समस्याएं आ सकती हैं, मेजर नहीं होगी। क्या उपाय करना है मेष राशि वाले लोगों को? रात को तांबे के बर्तन में पानी भरकर अपने पलंग पर रखें और सुबह उठकर वही पानी पिएं, आपके लिए बेहतर रहेगा।
बात करेंगे राशि चक्र की दूसरी राशि यानी वृषभ राशि की। वृषभ राशि के जातकों के लिए सूर्य अपने चतुर्थ भाव का स्वामी है और आत्मा व्यक्तित्व का जो पहला भाव होता है जन्म कुंडली में, उसमें संचरण कर रहा है और गोचर की यह अवधि आपको शक्ति प्रदान करेगी। यदि आप अपने अहंकार को बीच में नहीं आने देंगे तो अपने जीवन की कठिनतम समस्याओं को भी बहुत आसानी से आप हल करने में इस गोचर के दौरान कामयाब हो जाएंगे। सूर्य आपके सातवें भाव पर भी दृष्टि डाल रहा है, इसलिए जीवन साथी पर आपका खर्च बढ़ सकता है। भविष्य को बेहतर बनाने के लिए अधिक प्रयास करने पड़ेंगे और इस राशि के जो बिजनेसमैन लोग हैं इस दौरान लाभ कमा पाने में सक्षम रहेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से आप पेट, आंखों या दिल से संबंधित समस्याओं से पीड़ित रह सकते हैं, उसका विशेष ध्यान आपको रखना है। क्या उपाय करना है वृषभ राशि वालों को? आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ नियमित रूप से करें, आपके लिए लाभकारी रहेगा। बात करेंगे राशि चक्र की तीसरी राशि यानी मिथुन राशि की। मिथुन राशि के जातकों के लिए सूर्य तीसरे घर के स्वामी हैं और वर्तमान की जो गोचरीय स्थिति है उसमें यह विदेश हानि, व्यय या आध्यात्मिकता के बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं और इस गोचर के दौरान अपने खर्चे पर नजर रखें, पैसे सोच समझकर खर्चें, भविष्य की जरूरतों के लिए पैसे बचाकर रखने के तरीके आप खोजें, क्योंकि आपकी सेविंग्स होती हुई नहीं दिख रही है मिथुन राशि वालों। मुझे कोई बड़ा फाइनेंशियल इनकमिंग, फाइनेंशियल प्रॉफिट इस समय नहीं होता हुआ दिख रहा है। हालांकि कारोबारी जो लोग हैं, जो व्यवसायी हैं, उन्हें अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए पैसा खर्च करना पड़ सकता है इस सप्ताह मिथुन राशि वालों को। लव लाइफ अच्छी रहने वाली है, दोस्त या साथियों के साथ या परिवार के साथ उन पर खर्चा आपका खूब होगा। स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो आपको अपनी उचित देखभाल करने की आवश्यकता होगी। क्या उपाय करना है मिथुन राशि वालों को? भक्ति भाव के साथ प्रतिदिन भगवान विष्णु की पूजा करने से आपको अत्यंत लाभ होगा। बात करेंगे राशि चक्र की चौथी राशि यानी कर्क राशि की। कर्क राशि के जातकों के लिए सूर्य दूसरे भाव के स्वामी होते हैं, द्वितीय भाव के स्वामी होते हैं कुंडली में, और यह ग्रह कर्क राशि के जातकों के लिए आय, इच्छा और लाभ के एकादश भाव में गोचर कर रहे हैं। यह गोचर आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा क्योंकि आपकी वो इच्छाएं इस दौरान पूरी होंगी जिनके बारे में लंबे समय से आप सोच रहे थे। इस अवधि में लाभ होने की पूरी संभावना है। आपको सरकारी क्षेत्र के माध्यम से भी लाभ हो सकता है या आपको अपने वरिष्ठ अधिकारियों से किसी प्रकार का समर्थन भी प्राप्त हो सकता है।
बिजनेसमैन की बात करूं, जो बिजनेस करने वाले लोग हैं, व्यवसाय करने वाले लोग हैं, उनकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। प्यार और रोमांस के पांचवें घर पर सूर्य की दृष्टि के कारण आपके लव लाइफ में, प्रेमी जीवन में कुछ समस्याओं का सामना बना रहेगा, करना पड़ सकता है आपको। छात्रों के लिए अवधि बहुत अनुकूल होने वाली है, समय बहुत अनुकूल रहने वाला है। साथ ही आपको अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करने में कुछ समस्या का सामना करना पड़ेगा, तो बहुत कंसंट्रेशन करके ही आप पढ़ाई कीजिएगा, कहीं और दिमाग को डाइवर्ट ना करें तो बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य के लिहाज से मजबूत रहेंगे, रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी रहेगी, आपकी इम्यून सिस्टम आपका स्ट्रांग होगा। क्या उपाय करना है कर्क राशि वालों को? भगवान सूर्य की पूजा करें, क्योंकि ये आपके लिए लाभकारी रहेंगे। यह थी बात राशि चक्र की पहली चार राशियों की, मेष राशि से लेकर के कर्क राशि तक कैसा रहने वाला है आपका पूरा ये गोचर की जो परिस्थिति है, जब से जब तक ये गोचर होने वाला है वो समय आपका कैसा गुजरेगा, किन चीजों का आपको ध्यान रखना है। 14 मई 2021 सुबह 11:15 से लेकर के 15 जून 2021 पांच बज के उनचास मिनट तक क्या कहती हैं आपकी राशियां। अगले पार्ट में हम बात करेंगे बाकी की बची हुई चार राशियों की और फिर तीसरे पार्ट में बाकी चार राशियों की। अगर आपने हमारा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारा YouTube चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और वीडियो को जरूर लाइक करें। फिर मिलेंगे अगले पार्ट में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।